हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको बेबी गर्ल फ्रॉक की कटिंग एंड स्टिचिंग बताऊंगी बहुत ही आसान तरीके से। तो ये मैं अम्ब्रेला फ्रॉक बनाई हूँ, अम्ब्रेला कटिंग करी हूँ। तो यहाँ पे चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पे मैं कपड़े को फोर फोल्ड में करी हूँ। कपड़े को मैं सही से सेट कर लूँगी और यहाँ से मैं लंबाई ले रही हूँ। तो लंबाई मैं एट इंच पे रखी हूँ चोली की लंबाई। तो इस तरह से मैं लाइन ड्रॉ कर दूँगी, सीधा लाइन। और यहाँ से मैं शोल्डर ले रही हूँ साढ़े चार इंच पे। तो इस तरह से मैं निशान लगा दूँगी। और यहाँ से मैं आर्म होल ले रही हूँ साढ़े चार इंच पे। तो इस तरह से मैं निशान लगा दूँगी। और यहाँ से मैं चेस्ट साइज़ ले रही हूँ सिक्स इंच पे। तो इस तरह से यहाँ पे मैं निशान लगा दूँगी और वन इंच के करीब में मार्जिन ले रही हूँ। और यहाँ पे मैं वेस्ट साइज़ ले रही हूँ फाइव इंच पे और एक इंच का मैं मार्जिन ले रही हूँ। और यहाँ पे मैं आर्म होल की गोलाई दे दूँगी। और यहाँ पे मैं नेक नेक विड्थ ले रही हूँ टू इंच पे और नेक लेंथ में ले रही हूँ थ्री इंच पे। तो इस तरह से मैं बॉक्स बना दूँगी और इसकी मैं गोलाई दे दूँगी। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। मैं दोनों पार्ट की कटिंग एक ही साथ में कर रही हूँ। तो मैं दोनों साइड में मैं गला बराबर बना रही हूँ। पीछे से मैं कट लगाऊंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं, बहुत ही जल्दी बना सकते हैं। तो इस तरह से मैं चोली की कटिंग कर चुकी हूँ। अब मैं इसको एक पीछे के पार्ट में कटिंग करूँगी। तो इस तरह से यहाँ पे मैं कट लगाऊंगी बैक साइड में। यहाँ पे मैं हुक हुक पट्टी लगाऊंगी। तो ये मैं डेढ़ डेढ़ इंच के करीब में कटी हूँ इस तरह से। अब मैं अम्ब्रेला की कटिंग करूँगी, घेरे की कटिंग करूँगी फ्रॉक की। तो इस तरह से मैं फोर फोल्ड में करी हूँ। कपड़े को मैं फोर फोल्ड में करी हूँ। इस तरह से कपड़े को सही से सेट कर लूँगी। और यहाँ पे मैं चोली को लेकर के जितना कमर है उतना ही हिसाब से मैं इस पे निशान लगाऊंगी इस तरह से। अब मैं इंची टेप की मदद से मैं इस पे निशान लगाऊंगी। तो थ्री इंच पे गोलाई शेप दूंगी। तो इस तरह से आ रहा है। अब मैं यहाँ से मैं लंबाई ले रही हूँ। तो लंबाई मैं टेन इंच पे रखी हूँ। तो इस तरह से मैं गोलाई में निशान लगाते जाऊँगी टेन इंच पे। इंची टेप को घुमाते हुए मैं निशान लगा रही हूँ।
तो यहाँ पे मैं निशान लगा चुकी हूँ। अब मैं इसकी कटिंग करूँगी। इस तरह से काटने पे इसका घेरा बहुत ही ज़्यादा आएगा। तो आप देख सकते हैं कितना घेरा आया है। तो यहाँ पे मैं गले गले पे पट्टी लगाने के लिए ये कपड़ा ली हूँ। तो इस तरह से इसको सीधा करके इसकी कटिंग करूँगी। तो जिस तरह से मैं गले की कटिंग करी हूँ, उसी तरह से मैं इसकी भी कटिंग करूँगी। तो इस तरह से मैं इसकी कटिंग कर चुकी हूँ और यहाँ पे मैं जितना बीच में से काटी हूँ, उतना मैं कटिंग कर लूँगी। तो इस तरह से मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। तो इस तरह से मैं इसको सीधा रख करके और इस पर इस तरह से रख करके इस पर मैं सिलाई लगाऊँगी। तो इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा है तो इसको मैं कटिंग करके निकाल दूँगी और यहाँ से मैं सिलाई लगाऊँगी। तो दोनों में उसी तरह से मैं गला बना चुकी हूँ, यहाँ पे पलट करके गला बना चुकी हूँ और इसको मैं मिलाते हुए कंधे पे सिलाई लगाऊँगी दोनों में इसी तरह से। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब यहाँ पे मैं उरेबी पट्टी काटी हूँ तो इसको मैं फोल्ड करके इस पर रख करके सिलाई लगाऊँगी किनारे किनारे में, दोनों में इसी तरह से। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं इसको अंदर के साइड में पलट करके सिलाई लगाऊँगी। दोनों में इसी तरह से अंदर के साइड में पलट करके सिलाई लगाऊँगी, दोनों तरफ इसी तरह से। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ और मैं साइड में भी सिलाई लगाई हूँ दोनों साइड में इसी तरह से। अब मैं गला भी बनाई हूँ। तो यहाँ पे मैं घेरे को इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ मैं इसमें अटैच करूँगी, कमर कमर को मिलाते हुए इसमें अटैच कर दूँगी। तो यहाँ पे मैं कमर पे अटैच कर चुकी हूँ। अब मैं नीचे के साइड में फोल्ड करके मैं सिलाई लगाऊंगी पूरे में इसी तरह से। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। इस तरह से कटिंग करने पे बहुत ज़्यादा घेरा होता है।
तो यहाँ पे मैं इसको स्टिच करूँगी यहाँ पे। तो ये मेरा फाइनल लुक है, बहुत ही प्यारा लग रहा है बनने के बाद और बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही कम टाइम में आप बना सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।